असलाम लेकुम कैसे हैं आप सब मैं हो नादिया जायद और आज आपके लिए बहुत असान सा घेस्टेल बना रही हूं इनको पैडल ब्रश ब्लो ड्राय कर लिया था और अब इनके बालों को मैंने तीन सेक्शन में किया और फिर एक क्राउन एरिया से एक सेक्शन और निकाल करके आप इसको पिन से स्क्योर करते हैं वह बहुत ही जटपट बनने वाला यह हैर स्टाइल है और बहुत प्यारा लगता है और पिन लगाने के बाद आप हैर स्प्रे के साथ उसको लॉक कर दे और एक साइज का जो है डोनट को मैंने लगा दिया अब साइट की माम करके आ और थोड़े से बाल आगे से इनके मैंने छोड़ दी है ताकि फेस थोड़ा सा कॉंटोर लगे और यह हमाई क्लाइन थी इनसे मैंने परमीशन ली थी सिर्फ हैस्टाइल की और इसलिए आपके साथ शेयर कर रहे हूं जब आपका पूरा हैस्टाइल बन जाएगा तो फिर मैं वह कवर कर देंगे बेस के साथ अच्छा अब हमने आगे की जो बाल छोड़े थे तो वहां से हमने उस पर भी दो सेक्शन की हैं और बैक वाले जो बाल है इनके उपर मैं ब्रेड बनाऊंगी आप चाहें तो पूरे बालों की भी ब्रेड बना सकते हैं लेकिन अगर फे आपने काम करना है अब जो नीचे वाले बाल है इन पर कोई भी हमने मशीन वगारा यूज नहीं किया बस ट्विस्ट करते जाना है और ट्विस्ट करके इसको डोनट के उपर फिक्स कर देंगे अब बहुत इजी आपको तरीके से में बतारी हूं फिर इन्शालला आपको ज समझ आ रहा होगा है तो आप जरूर कॉमेंट करें और बताएं अच्छा इसको मैंने पूरा ट्विस्ट करके तो इसको स्क्योर कर दिया बालों को अब यहां पर एक इनका फ्रेंट मैंने इस तरह के सेट करके बाल और नीड करने के लिए इस ब्रेट के अंदर से बालों को और अंदर ही फिक्स कर दिया एक पिन के साथ और यह बहुत डीटेल में आपको यह दिखा रही है ताकि आपको समझ आ जाए बस एक पिन की मदद से इसको अंदर सेक्योर कर देंगी और यह इनका फाइनल लुक है फ्लार्स लगाकर डन हो जाएगा और चैनल को लाइक करें लाइक करें शेयर करें आई होब आपको पिसंद आया होगा आपने बहुत सारा ख्याल रखें और दौाओं में याद रखें आलाफेज